हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं संध्या, स्वागत है आपका Shail ki Rasoi में। आज मैं आपको बताने वाली हूं फ्रेंड्स कि टमाटर बैगन को किस तरह से आसानी से पकाया जा सकता है भरते के लिए। और आप इस तरह से पकाएंगे तो भरता आपका बहुत ही टेस्टी बनेगा, खाने में बहुत ही अच्छा लगेगा। और इस तरह से पकाना बहुत ही आसान है। अगर आपके पास जाली नहीं है या फिर जाली में पकाने में आपको टेंशन हो रहा है तो आप इस तरह से पकाएं। तो यहाँ आप देख रहे होंगे मैंने लिया है तीन बैगन, ये देखिए, और बैगन को मैंने अच्छे से धो लिया है और तीन टमाटर लिया है। तो पहले हमें धो लेना है, पकाने के बाद इसे नहीं धोना है। तो मैंने सबको अच्छे से धो लिया है। तो चलिए पहले हम बैगन को कट कर लेंगे। तो बैगन को हमें कट करके पकाना है। तो इस तरह से हमें टुकड़ों में करना है। जाली में भी पकाते हैं तो बीच से कट लगाना ही पड़ता है कि बैगन हमारा सड़ा है या अच्छा है देखने के लिए। तो हमें इस तरह से टुकड़ों में करना है। तो मैंने एक बैगन का तीन टुकड़ा किया, ये देखिए, और इससे आपको पता भी चल जाएगा कि बैगन हमारा सही है अंदर से। तो इसी तरह से बाकी जो दो बैगन हैं हमें इसी तरह से कट करने हैं। और बड़ा बैगन है अगर तो आप उसको चार भाग भी कर सकते हैं। तो ये मीडियम आकार का है इसलिए मैं इसे तीन भाग में कर रही हूँ। तो इस तरह से पहले हमें कट लगा लेना है बैगन को। तो बस बैगन में हमें कट लगाना है। टमाटर को हम ऐसे ही पकाएंगे। तो तीसरे वाले में भी मैं लगा देती हूँ। और इसके बाद हमें गैस ऑन करके तवा चढ़ाना है। तवे में हमें इसे पकाना है। आपके पास लोहे का तवा है तो आप उसे ज़रूर चढ़ाएं और उस पर पकाएं। लोहे का तवा तो सबके पास होता है फ्रेंड्स। और लोहे के तवे पे पका हुआ बैगन और टमाटर बहुत ही टेस्ट आता है। जब इसका भरता बनाते हैं तो बहुत ही टेस्ट आता है। तो चलिए पहले गैस ऑन कर लेते हैं और तवा हम चढ़ा लेते हैं। और गैस को हमें एकदम धीमा रखना है। ये देखिए, आप देख रहे होंगे एकदम धीमा है, एकदम धीमा हमें रखना है। अब इसके ऊपर हम टमाटर और बैगन को रख देंगे एक एक करके। ये देखिए, ऐसे कर करके रख देना है हमें। और उसके बाद इसे कवर कर देना है और बीच बीच में चिमटे की मदद से हमें इसे उलट पलट कर देना है। आप देखेंगे इतना अच्छे से ये पक जाता है। आप एक बारी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, इस तरह से आप पका के देखिएगा। जब भी आपको भरता बनाना होगा तो आप इस तरह से ज़रूर पकाइएगा और ये बहुत अच्छे से पक जाएगा, देखिएगा आप। तो मैंने इसे पूरा रख दिया तवे के ऊपर। अब इसको हम कवर कर देंगे और बीच-बीच में इसे हम पलट देंगे, चेक कर लेंगे थोड़ी-थोड़ी देर में। तो ये देखिए, मैंने पहले भी एक दो बार इसे पलट दिया था, फिर से ऐसे पलट देंगे ताकि चारों तरफ से ये अच्छे से सेंक जाए एकदम।
इस तरह से हमें पलट पलट के इसे रख देना है फिर से। ऐसे पकाना बहुत ही आसान है और बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है भरते का। ये देखिए, अगर भरते की रेसिपी आपको देखनी है फ्रेंड्स तो आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं, मैंने वहाँ डाला हुआ है आलू बैगन टमाटर का भरता। तब ऐसे पलट देंगे और गैस को एकदम धीमा रखना है, इस बात का ध्यान रखिएगा और कवर कीजिएगा, ऐसे ऐसे कवर कर देना है, तभी जल्दी पकेगा। ये 10 से 15 मिनट भी नहीं लगता, पक जाता है जल्दी से। ये देखिए, फिर मैं ऐसे ऐसे इसे खसका दे रही हूँ और ये एकदम पक गया है। ये देखिए, मैं हाथ से आपको देख दिखा रही हूँ ऐसे दबा के। तो गैस को हम बंद कर देंगे और थोड़ी देर गरम तवे पर ही इसे रहने देंगे ताकि और अच्छे से पक जाए। तो गैस को मैंने बंद कर दिया, इसे फिर से ढक देंगे थोड़ी देर के लिए जब तक तवा हमारा गर्म है। और ये देखिए, एकदम पक के अच्छे से तैयार हो गया है। टमाटर भी एकदम अंदर से अच्छे से पक जाता है। आप ऐसे तवे पे पकाएंगे तो एकदम अच्छे से पक जाता है, अंदर में बिल्कुल भी गुठलियाँ नहीं रहती टमाटर के अंदर। तो ये बैगन हमारा एकदम अच्छे से पक गया है। अब इसे हमें एक प्लेट में निकाल लेना है और इसके बाद ठंडा होने के बाद इसके छिलके आप उतार लें और उसके बाद आप भरता इसका बना लें। तो इसको धोना नहीं है पकाने के बाद में, आप पहले से धो के पकाएं। और ये हमारा फटाफट बैगन टमाटर पक के तैयार हो गया फ्रेंड्स। ये देखिए, आपको हाथ से दबा के मैं दिखा रही हूँ। तो ये देखिए, एकदम अच्छे से ये पक गया है। तो आई होप ये तरीका आपको पसंद आए, आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर आज का वीडियो अच्छा लगे फ्रेंड्स तो ज़रूर वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ एक नए वीडियो में।